दोस्तों हाँसाने एक होरी वीडियो रिपोर्ट लाएके चैनल रितेश लखियान प्लाग डूते थे आज दिस रिपोर्ट विच मैं गाल करांगा देश दे परदान मंत्री नरिंदर मोदी दी पंजाब फेरी जलंदर विखे आज उनाने एक रैली नों संबोधन किता पांच जनुरी नों फिरोषपूर विच जड़ी रैली नहीं सी हो सकी या मुकमल नहीं हो पाई सी दरिंदर मोदी विवादे थालादा दे विच वापस मुड़ गे सुरुख्या दी चूकदा एक विशा एक बहुत पहला मौका सी जड़ो नरेंदर मोदी पंजाब दे लोकां ते पंजाब दे पार्ती जन्ता पार्टी ते उना दे जड़े गठ जोड़ दे साथी उना दी रैली दे विच शरकत कार रहे संते उना ने जड़े सुने हैं अपने इस मांचतों देते ओ एक विचार ते गंबी इंजन सरकार सो ए डबल इंजन सरकार की पंजाब दा बेडा पार लाएगी या फिर उस संगी टांचे दा बंटा तार हों जा रहे हैं जिस तरीके दी सोच जिस तरीके दा फलसफा है उस देश दे उस फेटल स्ट्रक्शर ली किड़ा का तक ते खतरनाक है इस सारी अपने आप देविच बहुत हैरान कर देन वाली गाल है हलाकि एक नमा कॉंबिनेशन ते नमे समी करना तहत एक नमा पंजाब बनावन दी कलपना लेके देश दे प्रदान मंत्री चोन परचार बेचार फिजिकली कुद दे एचीज मननी जा सकते लेकिन नमी टीम के में मनन आजा सकता है सुखदेव सिंग टीम सा आते कैप्टन अमरिंदर सिंग दे नाल राल के कठे होए एक अजे है नमे पार्ती जनता पार्टी या फिर पगवे देविच रंगे होए उस कुण मेनू जिसनों की नमी टीम ना या संग्या दिती जा रही है तो एक बड़ा बड़ कारदयां होया उस लड़ाई नू एक मुकमल सिट्टे तक पचान दा वादा दावा किता लेकिन नरेंदर मुदी जदो इंगलना बाता कार रहे ने ते सारी इंगलना बाता उही नमी टीम दे सिर उते करंदे दावे कारदे नजर आए जिना देविच कैप्टन अमरिंदर कैप्टन अमरिंदर सिंग भी ते पच्ची साला दे विच पंजाब दे विच इने वक वक सरकारा रही हैं यानि कि पांज अलागला सरकारा उना दे विच दो सरकारा कैप्टन अमरिंदर सिंग दी हैं ते सड़े नौ साल उना नू पंजाब दे विच राज करंदा मौका मि उसी माफिया राज दे बारे कैप्टन अमरिंदर सिंग खुद कहन दे हुए वीते दिना सुनाई दिते ने कि ओ इनस माफिया राज दी गतिविदिया नू अक्खाम मीट के बरदास्ट कारते रहे होना थे उबरण वाला सवाल ए है कि की देश दे प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी अजे है लीडना है इनकी कैप्टन अबरेंदर सिंग अते सुकदेव सिंग टेंट सावर के लीडना मैं तैना नू ठके होई लीडर मांदा हां कि एना दे आस या इना दी लीडर्शिप दे सिर उते ही ओस लंवी चोड़ी लड़ाई नू माफिया राज ते नशे दे खिलाफ लड़न दा इरादा लाके पंजाब विच आये ने या फिर उना नू इना लीडना तो कुछ लैना देना नहीं है एही कारण है कि पार्ति जंता पार्टी या एंडिय दे गठबंद ने इस रिपोर्ट दे जो की ओस डबल इंजन दी सरकार दा फलसफ़ा है जिसनों की कई रहलियां ते कई नेरेटिव दे विच पार्ति जंता पार्टी ने कई होर सूबय दे विच भी इसनों उबार्या है सुकी पार्ति जंता पार्टी दी कलपना वाली और डबल इंजन दी सरकार यानि की केंदर दे विच मजबूत अंडिय दी बीजेपी लेट गवर्मेंट अते सूबय दे विच भी ओना दी सरकार जे आज अंडिय ता पंजाब दा पला हो सकेगा ए बड़ा मुडला सवाल है लेकिन पंजाब दा बेडा पार्क इनना लगना है इस बारे ता कोई गरंटी नहीं दित्ती जा सकती क्योंकि लेदे के जमीन दे होते सते होते कामकरन वाले लीडर ओही लीडर ने ते कॉंबिनेशन भी इस पार्टी ने ओही चोणे है यानि की पुरानी शराब है लेबल पंजाब पंजाब एक अजेहा सूबा है जिस दी होंद अपने आप दे विच उस संगी टांचे दे विच्चों ही उबर दी है उस दी मजबूती दे विच्च ही अपने आपनों परिबाशत थुन्दी हुई वेक दी है जिस दी कलपना देश दी अजादी या बंड मौके पारत थे पाकिस्तान अलाग अलाग मुल्क बांदे ने उस वक्त किती गई सी असी साब इस चीज़नों अच्छी तरह समझ दे है कि पारत एक फेडरल स्ट्रक्चर वाला मुल्क है असी एक यूनिन आफ स्टेट्स है अलाग अलाग सूबे ने राज ने जिना दे अपने उस तो पहला थे उस तो बाद बहुत अजे है राजजान ते सूब्या नू पारत थे विच गंसॉलिडेट करन थे एक बहुत वड़ा काम किता गया एक बहुत वड़ी लामबंदी सी जिस तहत सरदार पटेल ते जो आलाल ने रीजनल लीडर सें जोकी कॉंग्रस थे नाल गोड़े नाल मोड़ा लाके जोटे उनाने बथेरी प्रिंसली स्टेट्स नू एगरी कराया थे बथेरे अजे है होर राजजानू पारत थे विच मर्ज होके यूनियन आफ इंडिया ता हिस्सा बनन लई सेमत करवाया लेकिन उस तो बाद जित्थे दखणी पारत राज ज जिसनों कि आपा आजदा पंजाब दास दे हाँ एक वड़े सूपे तो एक छोटी सूपी दे बिच का तबदील हो गया इना उन्निया विया साला दे बिच एक इसनों समझ बिच नहीं आया ते हर्याने दा एक वकरा राज बान गया बोली दे उते पाशा दे अधारित जड दौर दे विच उस दी मुखालपत देश दी सुरुख्या दे ना उते हमेशा हुंदी रही यानि कि ओही सुरुख्या दा डिस्कोर्स या सुरुख्या दा जड़ा हुआ आज उस सुरुख्या दी गालबात नूँ या उस अस सुरुख्या दी दूसरे तरीके ने लिच नो पंजाब नो एक बोली होते अधारी ते पाशा होते अधारत सुबा नहीं बनन दे रहा सी तो एक बहुत लंबा चोड़ा समा पंजाब दी जड़ी स्टेट हुड सी बेस्ड अपॉन डिड़ी ओफिशल लेंगवेज जो की पंजाबी होनी चाहे दी सी यसी ओ डिनाई किती की पंजाब नो सिर्फ एसे डारतो डार ओस वक्तियां सरकारा देवी एही सी की पंजाब एक बोली होते है पाशा होते है अधारित सुबा होन दे पक्खों पारत नालों अलाग ना हो जाए या फिर खुद मुक्तियारी दजड़ा उस दा डिमांड है ओ इस पदर ते इस स्केल ते ना जा पहुंचे की ओस नो एक इंडिपेंडेंट स्टेटस देना पए जम्मु किश्मीर्दा के सामने सी ओथे एक अजेहा बखरा समझाता होया ऐसी आर्टिकल 370 नो जिमें रीसेंटी अब्रोगेट किता गया उसनो कैंसल किता गया पार्ती जन्ता पार्टी वलों ओ एक संगी टांचे या डिकी ओस फेडरल स्ट्रक्चर दे उत्ते एक बहुत गहरी चोट सी जो की लाए गई खेरो एक स्पेशल स्टेटस सी लेकिन होर बहुत पारत दे जेहे राज दे सूपे संग जो की इना परोसें दे उत्ते उस वक्त दिया पारत सरकारा जो की जाद तर कॉंगरिस लेड्ड सरकारा पारत दे बिच केंदर दे बिच रहिया उना दे परोसे उत्ते ही पारत दे इस युनियन दे शांग दे शांग दे जाता दे जान पारत दे जान जिस तहरत कि नरेंदर मोदी ते बीजेपी दी जेडी लीडरिशिप है उसने 2014 तो पहला ता नारा देता है कि कॉंग्रेस मुक्त पारत वो बनावनगे। यानि कि उना दे पूरे दे पूरे डिस्कोर्स दे विच विरोधी तेरही इस जमुरियत दे विचो इस डिमोकरीसी दे विचो गायब होनी चाहिए दिया है। यह अपने आपदे वीचे बहुत खतरनाक ट्रेंड दा बहुत खतरनाक रुजान है। एक पार्टी, चाहे हो किसी परिवार भलनो संचालित पार्टी है, या फिर किसे भी तरीके नाल, कोई भी उसना सम्भीदान है, कोई भी उसना एक कामकरंदा तरीका या सलीका है। लेकि ओ दिन गया ते आज दा दिन आया ते किते ने किते पीते दो इलक्षना दे बिच असी कॉंग्रस नी जो अपने लच्छन है गया ने जो अपनी आहरकता है गया ने उना दे चल दे कॉंग्रस नू सूबिया दे बिच्चों या फिर केंदर दे बिच एक बहुती मार्जिनल र यानी कि Congress मुक्त पारत दा एक होर बहुत ख趹रनाख dimension जो अज जिस दी चर्चा किती जा रही है ओँ है ओँ ही double engine दी सरकार यानी कि तुसी केंदर दे वी जडि सरकार चुनते हो Parliament election दे वी जडि सरकार चुनते हो उसे तरिके दी सरकार नो तुसी सूभे दे बू evin चुनो या उसे पार्टी दी उसे गठबंदन दी सरकार नो तुसी सूबे बिच मौका दो ताकि सूबे दा विकास हो पाए। इस तरीके दा डार एना लोका एना सूबे दे वस्निक का बशेंदया वोटना दे मना दे विच पाणा कि थोड़े सूबे दी तरक्की दी रफ्तार टेली पादांगे जे तुसी बीजेपी या फिर उस दी हमायती पाटियां दे कैंडिडेट्स उमीदवारा नो वोटना किस तरीके दा नारेक्टिव है जिसनों की सिर्जन दियां कोशिशा देश दे चोटी दे ए लीडर कार रहे ने मैंनों हरानी थोड़ी जी एवी सी की उसे मांचतों से संबोधन दे बेच फेडरल स्ट्रक्चर या फेडरल संगी टांचे दी गाल देश दे प्रदानमंतरी दरेंदर मुद्धी ने किती खुशी होई कि उना दे मुचो फेडरलिजम या फेडरल स्ट्रक्चर टांचे दे प्रती एक शब्ता कट्टो कोट निकला है जानदा है ओ आपस दे बिच काम कारदेने जालातर अख्तियार ओरिजिनली जड़ा साथा सविदान सी उस मताबक इना राजजानों ही दिते जाने सन डिफेंस करंसी कुछ होर टैली कम्यूनिकेशन वर गे वड़े जड़े चारिक विशे जेह सन जिना नू छड़के सारी दी सारी ताक्ता टैक्स कठे करन दियां टैक्स वसूल लिंड दियां अपने खर्चानों अपने मताबक अपनी खेतरी स्थानक लोड़ा दे मताबक जो भी तुसी काम जिस तरीक के नाल भी तुसी अपनी सरकार चलाना चान दे हो ओ तुसी चला सकते हो इस तरीक के दी कलपना इस सम्विदान दे विच या फिर सम्विदान दे उना जड़े रचनाकार सन उना ने कीती सिते इही परोसे दोआये गए सन अलागलाग सूब्यानू एक बहुत लंबी चौड़ी मूवमेंट पंजाब दे विच पंजाबी सूब्यानू लागे तुरी जस्तोबाद की तकरीम वी साला दे संगर्स्तोबाद पंजाब होंद विच आया अक्तियार बचे ने उननुख अपाँ इस नरेटिवनु या इस गालबाद नो गे तोर-थोर के खतम कार दिये क्या आपा डबल इंजन दी सरकार चलाई'े आपाँ इक ही सरकार सूबे दे बिच ओए तै एक ही सरकार के इंदर दे बिच होए तो जदो एक पार्टी एक लीडर चड़ाई दे उते हुंदा है, यानि कि उस दा चंगा समाद दौर चाल रहा हुंदा है, तो उसनों एस तरीकी दे कदना कीमता या जड़ियां वैल्यूस हुंदियांने, उना दे विच गलवात करना, उना दे उते पैरा देन दी कदे भी ल तो जदो लीडर्शिप नो भी एस चीनों समझें दे लोड़ा है, पंजाब वो सुभा है, जिसने एक बहुत लंबा चोड़ा संगर्ष देख्या है, उस पूरी दी पूरी लड़ाई दा जिस दे विच की वादू ताक्ता दे लई, वादू शक्तियां दे लई, पंजाब दी बोली दे ली, पंजाबी बोल दे इलाक्यां दे ली, चंडी गड़ दे ली, फोज दे विच पंजाबियां दी, पंजाब दे नौजवाना दी जादा परती दे ली, एस चीलिक बहुत लंबा चोड़ा संगर्ष असी विड़ चुके हैं, ओ दौर निकल चुका है, आज एक वखरा दौर है, लेकिन एस दौर दे विच भी जे यूनिटरी करेक्टर दी गाल कितनी जान दी है, संगी कदरा कीमता तो थोड़ जा कोई परेहुंदा होया लीडर या कोई पार्टी नजर आ दी है, ता फिर साड़ी जिम्मेवारी बाढ़ दी है कि कट्टो काट उसन बड़ा पॉइंट है, जिस उते की मैस पूरी गालबात नो लेके भी आना चाह रहे सी, ते इस गालबात नो कंक्लूड भी इसी पॉइंट तो करांगा, पंजाब दा वोटर किसी भी पार्टी नो वोट दवे सरकार कोई भी बने, लेकिन तरक्की दी रफ्तार इस चीज़ उते निर्बर कदे भी नहीं कारनी चाहिए दी कि केंदर दे विच केड़ी सरकार है, ते ओस सरकार दे नाल थोड़ी की एक्वेशन है, सुबे इस चीज़े मोहताज ना रहे हैं कि केंदर दे विच केड़ी सरकार है, ते केंदर दे विच कोई भी सरकार होवे, ओ किसी भी स वीडबैक का कॉमेंट्स दी शकल विच मैंनो इस रिपोर्ट बारे जरूर दो तानवाद